हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे सौंफ से शरबत बनाएंगे, वो भी प्रीमिक्स से साथ बनाएंगे। तो यहाँ पे हम स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आप ये बना के रखोगे तो आप तुरंत ही इसका सौंफ का शरबत बना सकते हो फ्रेंड्स। यहाँ पे मैं प्रीमिक्स बताऊंगी जो हम छः महीना तक स्टोर कर सकते हैं। आप देख सकते हो कि बहुत ही सारी क्वांटिटी में मैंने बना दिया है। अगर गेस्ट आता है, हमको गर्मी लगती है तो आप तुरंत ही ये बना के पी सकते हो, ना तो कोई झंझट है। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखेंगे। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूँ Chhaya. वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे चार कप मैंने शुगर ले ली है, थोड़ा सा मैंने काला मरी ले लिया है, थोड़ी सी इलायची ले ली है और एक कप मैंने सौंफ ली है। ये पतली वाली आती है, वही मैंने लिया है, इससे मिठास बहुत रहेगी। एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें हम सौंफ डाल देंगे। तो यहाँ पे एक कप मैं सौंफ ले लूँगी। इसको थोड़ा सा हल्का सा हम रोस्ट करेंगे ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाएगा। तो इसको रोस्ट करके हम रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम इलायची ऐड कर देंगे, उसको भी हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे ताकि एकदम स्मेल ऐसी आएगी कि आप शरबत एकदम टेस्टफुल बनेगा। तो ये मैंने दोनों अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अभी इसको मैं एक बाउल में निकाल दूंगी। इसको थोड़ा हल्का सा हम ठंडा कर देंगे। तो ये ठंडा हो गया है। अभी उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी, हम मिक्सर जार ले लेंगे, उसके अंदर हम सौंफ डाल देंगे थोड़ी सी और उसके बाद हम इसके अंदर शुगर डाल देंगे। तो इसका हम एक पाउडर बनाएंगे। तो यहाँ पे पहले मैं आधी शुगर डाल दूँगी, उसके बाद आधी और डाल देंगे हम बाद में। इसको मैं पीस लूँगी। तो इसको मिक्सर जार में अच्छे से पाउडर हमको बनाना है। आप देख सकते हो कि ये पाउडर अच्छे से बन गया है, वैसा ही हमको चाहिए। इसको छन्नी की मदद से हम छान लेंगे ताकि इसमें सौंफ का थोड़ा भी बड़ा बड़ा या शक्कर का रह जाए तो वो निकल जाएगा। तो इसको छान के ही आपको रखना है। तो मैंने छान लिया है। उसके बाद दूसरा वाला भी हम इसके अंदर डाल देंगे, तो ये भी हम साथ में ले लेंगे। बाकी की शक्कर जो बाकी है वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे और काला मरी पाउडर डाल देंगे। वापस इसको मिक्सी जार में हम पीस लेंगे। वापस इसको छन्नी की मदद से हम छान लेंगे। पहले मैं इसको थोड़ा बाउल में निकाल दूंगी। तो मैंने बाउल में निकाल रही हूँ। उसके बाद हम वापस वापस दूसरा भी हम छान लेंगे इसके अंदर। तो अगर छान के रखते हो और थोड़ी सी सौंफ को हम रोस्टेड करते हैं तो ये छः महीना तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हो। अभी ये प्रीमिक्स हमारा रेडी हो गया है। तो यहाँ पे हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
उसके बाद हमें बॉटल लेंगे। तो मैंने बॉटल ले ली है, उसको सुखा देना है, उसको गीला ज़रा भी नहीं होना चाहिए, वैसे हम रखेंगे। और इसके अंदर हम सारा मिक्सर डाल देंगे। तो इसको हम छः महीना तक स्टोर करके रख सकते हैं। अभी मैं इसका शरबत बना के आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैं दो ग्लास ले लूँगी, दोनों ग्लास में मैं मिक्सर डाल दूँगी। तो दो दो स्पून मैंने डाल दी है। एक मैं पानी वाला दिखाऊंगी और एक दूध वाला दिखाऊंगी। तो पहले हम पानी डाल के बनाएंगे। इसके साथ हम लोग थोड़ा सा ठंडा बनाने के लिए बर्फ़ डाल देंगे। तो ये सौंफ का शरबत रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, एकदम इजी है, आप घर पे बना के रख सकते हो। इसके बाद मैं दूसरा आपको दूध वाला दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने दूध डाल दिया है। उसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे और दो से तीन हम बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे। तो ये हमारा शरबत रेडी हो गया है। एकदम सिंपल तरीका है, आप प्रीमिक्स बना के रखोगे तो आप आसान तरीके से इसको पी सकते हो। Thank you for watching, bye bye, take care.